Hello friends, स्वागत है आप सभी लोगों का एक नए वीडियो में। आज के वीडियो में हम लोग बात कर रहे हैं यूपीपीएससी के RO ARO exam की। अभी इसका एग्ज़ाम जो है कैंसिल हो चुका है। ऑफिशियल नोटिस की बात करें तो वो भी आप लोगों को बहुत जल्दी प्रोवाइड करा दिया जाएगा। देखिए, ये ट्वीट आप लोगों को हर जगह देखने को मिल रहा है। इसमें कहा गया है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा 11 फरवरी 2024 को आयोजित समीक्षा अधिकारी एवं सहायक समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा 2023 को निरस्त करने एवं आगामी छः माह में इसे पुनः कराने के आदेश दिए गए हैं। यानी कि हमारे मुख्यमंत्री महोदय ने इसे निरस्त करने के लिए बोल दिया है और इसकी जो ऑफिशियल नोटिस अभी तक अपलोड नहीं है, बहुत जल्दी अपलोड हो जाएगी। वो आप जब ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। थोड़ा सा इसे हम लोग जो है नीचे जब स्क्रॉल करेंगे तो नीचे स्क्रॉल करने पे आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। ये नोटिस आपको इस नोटिस बोर्ड में मिलेगी, यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा और यहाँ पे जब आप मोर पे क्लिक करेंगे तो आपको देखने को मिल जाएगा। अभी मैं जैसे चेक कर पा रहा हूँ कि टोटल सेवन नोटिस हैं, ठीक है। यहाँ पे ro ARO से संबंधित एक पुरानी वाली नोटिस पड़ी हुई है नंबर छः पे। इसमें जो है जो वायरल हुआ था ना पेपर लीक वाला, वो नोटिस पड़ी हुई है, सोलह फरवरी को आई हुई थी। इसके अलावा जो है अट्ठाईस फरवरी को लास्ट नोटिस इशू की गई है, कोई नई नोटिस नहीं आई है। और मुझे उम्मीद है कि बहुत जल्द आ जाएगी। आयोग का काम तो आप लोग जानते हैं थोड़ा सा स्लो रहता है, लेकिन ये हंड्रेड परसेंट तय हो गया है कि अब एग्ज़ाम कैंसिल होना है और आपका नेक्स्ट आने वाले छः महीने के अंदर एग्ज़ाम होगा इसका। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे से प्रिपरेशन कर लेंगे। जिनकी तैयारी थी वो लोग थोड़ा सा और जोर लगा देंगे, ठीक है। और इस बार ये जो मौका मिला है आप लोगों को जाने नहीं देना है। और बच्चों में जो है खुशी की लहर देखने को मिल रही है, क्योंकि वो लोग बिल्कुल प्रयासरत थे कि अगर चीटिंग हुई है तो फिर ये एग्ज़ाम कैंसिल होना चाहिए, और सरकार उनकी मंशा समझ चुकी थी, इसीलिए उसने जो है इस एग्ज़ाम को कैंसिल कर दिया। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को जानकारी अच्छी लगी होगी। आप अपने फ्रेंड्स के साथ ये जानकारी साझा कर सकते हैं और जो लोग नए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। कोई क्वेरी है तो इस आईडी पे हमसे संपर्क कर लीजिएगा, UPSSSC lectures online at the rate Gmail dot com. Thank you.